सिविल सर्विस परीक्षा की तैयारी कर रहे मेरे प्यारे नौजवान साथियों, नमस्कार। फ्रेंड्स, आज के इस लेक्चर में मैं iran और pakistan के बीच जो संघर्ष और तनाव की स्थिति बन गई है उसके बारे में कुछ बातें करने जा रहा हूं। यह इंटरनेशनल अफेयर्स का टॉपिक है और जैसा कि आप जानते हैं कि जब भी आप इंटरनेशनल अफेयर्स के किसी भी टॉपिक की तैयारी करें, खासकर करंट के अंतर्गत, तो आपका ध्यान इस बात पर होना चाहिए कि वो जो घटना घटित हो रही है उसका भारत पर क्या प्रभाव पड़ेगा, या यूं कह लीजिए कि उस घटना से भारत किस प्रकार से जुड़ा हुआ है। क्योंकि एग्जामिनेशन में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं अक्सर वो भारत के प्रभाव या भारत की संबद्धता को लेकर ही पूछे जाते हैं और यहां तक कि प्री में भी। तो आपका ध्यान इस तथ्य पर बिल्कुल होना चाहिए। अब आप देखिए कि जो संघर्ष है वो किन के बीच में है, iran और pakistan के बीच में। तो जाहिर है कि चूंकि pakistan हमारा पड़ोसी देश है तो स्वाभाविक तौर पर इसका भारत पर प्रभाव पड़ेगा। तो हमें इस टॉपिक को थोड़ा सा देखना है, लेकिन बहुत ही सामान्य तौर पर देखना है, बहुत गहराई में नहीं जाना है। देखिए, जब से संघर्ष जारी है तब से आपको बहुत सारे आर्टिकल्स पढ़ने को मिले होंगे, बहुत सारे एडिटोरियल कमेंट्स भी किए गए हैं, जो स्वाभाविक ही था क्योंकि जिस तरह से पश्चिम एशिया, मध्य एशिया की स्थिति होती जा रही है उसको देखते हुए एक ये नया मोर्चा जो शुरू हो गया है दुनिया के लिए चिंता का कारण है। आप देखिए कि एक तरफ इजराइल और हमास युद्ध में लगे हुए हैं, लाल सागर में जो जहाज हैं उन पर अटैक किया जा रहा है, वहां आतंकवादी विद्रोही अपने कारनामे कर रहे हैं। रूस यूक्रेन युद्ध भले ही वो बिल्कुल अलग एरिए में है लेकिन वो जारी है। इसलिए विश्व के द्वारा चिंता किया जाना ये बहुत जायज है कि ये एक नया मोर्चा शुरू हो गया है, लेकिन लग रहा है कि जैसे ये मोर्चा बहुत आगे तक बढ़ नहीं पाएगा। तो आइए देखते हैं कि दोनों के बीच ये जो तनाव है उसका कारण क्या है। बहुत ही सरल सी बात है। बात यह है कि जो iran की जो रिवॉल्यूशनरी गार्ड है उसने pakistan के balochistan इलाके में, नोट कीजिए, balochistan इलाके में, वहां जो सुन्नियों के अलगाववादी संगठन हैं pakistan के balochistan वाले इलाके में, और वहां एक संगठन है अलगाववादी संगठन जैश अल अदल, उस पर हमला कर दिया ड्रोन से और मिसाइल से। ठीक है, बदले में pakistan ने भी हमला कर दिया। और उसने कहां हमला किया? उसने भी बिल्कुल वही balochistan के उस हिस्से पर जो iran में है। ठीक है, और pakistan क्या कह रहा है? मजेदार बात है, pakistan ये कह रहा है कि आपके यहां जो आतंकवादी संगठन है वो हमारे यहां हमला कर रहे हैं, और iran कह रहा है कि pakistan के यहां जो आतंकवादी संगठन है वो हमारे यहां हमला कर रहे हैं। मजेदार बात यह है कि ये दोनों देश एक दूसरे के ऊपर एक दूसरे के द्वारा आतंकवादी या यूं कह लीजिए कि अलगाववादी समूहों के द्वारा हमला करने का आरोप लगा रहा है।
ठीक है, अब इसे थोड़ा सा समझ लेते हैं। अभी जो मैंने बात कही थी उसमें balochistan balochistan आ रहा था। iran में भी balochistan आया और pakistan में भी balochistan आया। ये क्या मामला है? और यही सबसे इंपॉर्टेंट मामला है। देखिए, balochistan एक बहुत बड़ा क्षेत्र है, बहुत बड़ा एरिया है। इसका कुछ भाग iran के पास है, कुछ भाग pakistan के पास है और कुछ भाग अफगानिस्तान के पास है। मतलब इन तीन क्षेत्रों में ये balochistan फैला हुआ है। अब ये जो balochistan है, वहां एक आंदोलन चल रहा है। आंदोलन इस बात को लेकर के कि हम ये जो balochistan का जो पूरा का पूरा एरिया है, जो तीन देशों में बटा हुआ है, इसको मिलाकर हम एक अलग राष्ट्र बनाना चाहते हैं, एक अलग क्षेत्र बनाना चाहते हैं। तो डेफिनेटली वहां balochistan में एक अलग किस्म का आंदोलन चल रहा है। अब इन दोनों को, यहां दोनों का मतलब है pakistan को और iran को, ऐसा लगता है कि ये जो balochistan की मांग करने वाले जो लोग हैं, और मांग करने वाले लोग iran में भी हैं और pakistan में भी हैं, तो pakistan वाले iran पर अटैक कर रहे हैं और iran वाले pakistan पर अटैक कर रहे हैं। पहला पॉइंट। और जो दूसरा पॉइंट है वो ये है, जो आपके दिमाग में होना भी चाहिए, वो ये कि जो iran है, iran में शिया मुस्लिम ज्यादा हैं, pakistan में सुन्नी मुस्लिम ज्यादा हैं। इन दोनों की उस तरह से पटती नहीं है। तो यह भी एक कारण माना जाता है कि दोनों ने एक दूसरे के ऊपर अटैक किए हैं। तो दोस्तों, ये तो अटैक करने का कारण था, और अटैक करने का कारण आप समझ गए होंगे कि balochistan है और balochistan में जो अपने मूवमेंट को लेकर के जो लगातार एक सक्रियता बनी हुई है, तो उसी को आधार बना करके दोनों एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं। आपको यहाँ एक मजेदार बात लगी होगी कि pakistan कह रहा है कि हमारे यहाँ तुम्हारे जो अलगाववादी संगठन है वो हमला कर रहे हैं। pakistan खुद क्या कर रहा है भारत में? आप देखिए कि खुद त्रस्त हैं, परेशान हो रहे हैं तो अटैक कर रहे हैं, और भारत के कश्मीर में pakistan यही कर रहा है। iran क्या कर रहा है? iran कह रहा है कि pakistan के जो आतंकवादी संगठन है या अलगाववादी संगठन है हमारे यहाँ अटैक कर रहे हैं। और iran खुद क्या कर रहा है? लाल सागर में जो हितू विद्रोही लगातार जो अटैक कर रहे हैं उनको iran का सपोर्ट है। और बाकायदे जो इजराइल और फिलिस्तीन के बीच जो युद्ध चल रहा है उसके एक समूह को, जो अलगाववादी समूह है जिसे आतंकवादी समूह भी कहा जाता है, उसे iran सपोर्ट कर रहा है। इसका मतलब यह हुआ कि आप खुद जिस तथ्य से परेशान हैं आप उसी तथ्य को बढ़ावा दे रहे हैं। खैर, अब ये बड़ी विचित्र सी स्थिति है और मुझे लगता है कि ये इंटरेस्टिंग स्थिति भी है। तो दोस्तों, अब भारत कहाँ है और भारत क्या करे, अब आपको ये देखना होगा कि अब भारत क्या करे। ठीक है, pakistan की सीमा तो सीधे सीधे हमसे मिलती ही है, iran हमसे थोड़ा सा दूर है, लेकिन इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि वो कितना दूर है, इंपॉर्टेंट ये है कि जो पूरा का पूरा मध्य एशिया है भारत के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, दो दृष्टियों से इंपॉर्टेंट है। देखिए, मैं बहुत ही जो मुख्य बातें हैं वही आपके सामने रख रहा हूं, मैं बहुत ज्यादा तथ्यों को लेकर के नहीं चल रहा हूं क्योंकि उसकी जरूरत नहीं है।
आप बिल्कुल जो फोकस्ड पॉइंट होते हैं उन फोकस्ड पॉइंट पर ध्यान दें। बहुत सारी चीजें जब आप दिमाग में रखेंगे ना तो चीजें गड्ढम गड्ढ हो जाती हैं, और चूंकि सब्जेक्ट के एक्सपर्ट तो हम होते नहीं हैं, हम का मतलब है स्टूडेंट, तो उनके लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है यह जानना कि इसमें से क्या इंपॉर्टेंट है और क्या इंपॉर्टेंट नहीं है। उस पूरे के पूरे एरिया में हमारे दो तीन बहुत बड़े हित हैं। पहला हमारा जो हित है वो है पेट्रोलियम पदार्थों का आयात करना। वहां से हम पेट्रोलियम पदार्थ आयात करते हैं। आपको मालूम है कि हम अपनी जरूरत का लगभग 80% पेट्रोलियम आयात करते हैं। अब अगर वहां ये अशांति की स्थिति हो जाती है तो पेट्रोलियम पदार्थों के आयात पर असर पड़ेगा और साथ ही साथ पेट्रोलियम पदार्थों की सप्लाई जब विश्व में कम होगी उनके मूल्यों पर भी असर पड़ेगा। तो हमारे लिए एक चिंता की बात है। दूसरी जो बात है वो है कि पहाड़ी क्षेत्रों में, उस देशों में हमारे बहुत से भारतीय रहते हैं। आपको मालूम है कि बहुत से भारतीय रहते हैं, उनकी सुरक्षा की भी थोड़ी सी चिंता हो जाती है। और जो तीसरी बात है जो किसी भी मायने में कम इंपॉर्टेंट नहीं है कि हमारा जो विदेशी व्यापार है, आप जानते हैं कि वो समुद्र पर निर्भर है। हमारा जो मुख्य मार्ग है विदेशी व्यापार का वो जल मार्ग है। लाल सागर में प्रॉब्लम हो रही है, उसी के आसपास के देश ये हैं, तो अगर यहां अशांति फैलती है और युद्ध की स्थिति बनती है तो डेफिनेटली उसका निगेटिव इंपैक्ट सीधे ही जल यातायात पर पड़ेगा। इससे हमारा निर्यात भी बाधित होगा और जब हमारा निर्यात बाधित होगा तो भारत की आर्थिक स्थिति क्या हो सकती है आप बहुत आराम से समझ सकते हैं। तो ये तो इंपैक्ट की बात हुई। भारत का स्टैंड क्या हो इसमें? सवाल ये उठता है कि भारत का स्टैंड क्या हो। देखिए, सीधी सी बात है कि भारत सीधे सीधे iran के पक्ष में नहीं खड़ा हो सकता। उसका कारण यह है कि जो अमेरिका जैसे देश हैं वो iran के विरोध में खड़े हैं और अगर हम सीधे सीधे iran का पक्ष लेते हैं तो हम अपने इन मित्रों को नाराज कर देंगे। इसलिए भारत ने देखिए बिल्कुल साफ साफ स्टेटमेंट दे दिया है कि भाई ये उनका अपना मामला है, वो देखें। चिंतित भारत जरूर है, लेकिन ठीक है, वो उनका अपना आंतरिक मामला है, वो देखें। तो हम iran का पक्ष नहीं ले सकते। pakistan के बारे में आपका क्या ख्याल है? क्या हम pakistan के पक्ष में खड़े हो सकते हैं? तो आपका सीधे उत्तर होगा कि नहीं नहीं, pakistan के पक्ष में तो हम खड़े हो ही नहीं सकते, क्योंकि उसके साथ हमारे संबंध बेहतर है ही नहीं। बेहतर क्या मतलब आप कह लीजिए कि तनावपूर्ण और लगभग लगभग शत्रुतापूर्ण है, तो हम pakistan का पक्ष भी नहीं ले सकते। तो सीधी सी बात है कि भारत ने बहुत अच्छा स्टैंड लिया कि भाई ये iran का आंतरिक मामला है, वो इसे देखें, वे इसे समझें। एक अच्छी बात यह है कि ये जो संघर्ष है, ये जो युद्ध की स्थिति है, बहुत ज्यादा भड़क नहीं रही है, तो लोग थोड़ी सी राहत की सांस ले रहे हैं। लेट अस सी क्या होता है। लेकिन इस पूरी की पूरी घटना की जो पृष्ठभूमि है वो मैंने बहुत ही सरल तरीके से बिना किसी जटिलताओं के आपके सामने रखने की कोशिश की है और एक दो बार यदि आप इसे ध्यान से सुन लेंगे तो बातें आपको समझ में आ जाएंगी। और इसके साथ ही साथ मैं यह भी रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज आप थोड़ा सा मैप पर जाकर इन दोनों देशों की लोकेशन को देख लें और उसमें ये जानने की कोशिश करें कि जो balochistan वाला एरिया है वो कितना है। उससे आपको इसके बारे में समझने में बहुत आसानी होगी, क्योंकि iran और pakistan के बीच जो बॉर्डर एरिया है 959 किलोमीटर है, नौ सौ उनसठ, लगभग लगभग आप कह लीजिए मोटे तौर पर साढ़े नौ सौ किलोमीटर का बॉर्डर एरिया है। ये अपने आप में बहुत बड़ी सीमा रेखा है। इतनी बड़ी सीमा रेखा को आसानी के साथ आप कंट्रोल नहीं कर सकते। तो ये जो इतनी लंबी सीमा रेखा है वो डेफिनेटली इन दोनों देशों के सामने एक नई चुनौती उत्पन्न करती है। लेकिन दोस्तों, आपको चाहिए कि आप बाकायदे एटलस में जाकर के इसे देखें, लोकेट करें। वहां आपको अफगानिस्तान भी दिखाई दे जाएगा, फिर आप भारत को भी देखें। एक अच्छा अवसर है कि भारत के जलमार्ग को आप देख लें। इसके बाद फिर आप इन्हें भी लोकेट कर लें जिन्हें हम खाड़ी देश कहते हैं, जहां हमारे बहुत सारे श्रमिक और लोग काम करते हैं, उनको भी थोड़ा सा देख लें तो आपको ये जो पूरे का पूरा जो एरिया है उस एरिया की अच्छी सी जानकारी हो जाएगी। और जिस तरीके से पूरा का पूरा एरिया एक तरह से हॉट डिस्कशन में बना हुआ है, तो मुझे लगता है कि आपको इसके बारे में जानना भी चाहिए। तो दोस्तों, इस मुख्य विषय के बारे में आज बस इतना ही, और इसी के साथ ही आज के इस डेली ऑडियो लेक्चर को यहीं समाप्त करता हूं। नमस्कार।